दोस्तों नमस्कार, मैं प्रवीण prakritik Gaon में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों बहुत से बिगनर्स जो हमारे इंडस्ट्री से, जो हमारे fish farming इंडस्ट्री से जुड़ रहे हैं, जो हमारे देश की यंग जनरेशन है, वो भी आजकल मछली पालन में उतर रहे हैं और बहुत ही अच्छा buisness कर रहे हैं, क्योंकि वो मछली को एज ए buisness कर रहे हैं। दोस्तों अगर आप भी मछली को एज ए buisness करेंगे तो आप जो है बिल्कुल सफल होंगे। बस सिर्फ और सिर्फ आपको नॉलेज होनी चाहिए कि हम कैसे करें। जितने फेलियर्स होते हैं उनको नॉलेज नहीं होती और कुछ लोगों को फंड मैनेजमेंट का बहुत प्रॉब्लम होता है, इसीलिए वो फेल हो जाते हैं। तो आपको नॉलेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी होनी चाहिए, तभी आप मछली पालन करने में बिल्कुल सफल हो सकते हैं। दोस्तों बहुत से किसान भाई हमसे लिखे थे कि सर Poly Culture और mono culture के बारे में एक वीडियो बनाइए। तो आज का वीडियो है दोस्तों Poly Culture क्या होता है, mono culture क्या होता है, उन दोनों के बीच में difference क्या होता है, Poly Culture का एडवांटेज क्या होता है, किस मात्रा में हम मछलियों को डालें, कौन सा लेवल होता है, हर चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि Poly Culture और mono culture होता क्या है। दोस्तों Poly Culture की अगर बात करें तो सबसे आसान भाषा में आपको समझाएं तो Poly Culture को ध्यान से सुनिएगा कि Poly Culture को सबसे आसान भाषा में अगर हम कहें तो ये कह सकते हैं कि एक बार में एक तालाब में एक साथ एक से ज़्यादा तरह की मछलियों का पालन करना, ये Poly Culture कहलाता है। और mono culture की बात करें तो एक बार में एक तालाब में एक साथ सिर्फ और सिर्फ एक ही तरह की मछली का पालन करना, ये होता है mono culture. तो दोस्तों आपको डेफिनेशन समझ में आ गई होगी कि Poly Culture Mono culture क्या होता है। दोस्तों जस्ट एक लाइव एग्जांपल से आपको समझाना चाहता हूँ कि जैसे आप लोग ट्रेन में सफ़र किए होंगे, ट्रेन में आप देखते होंगे कि लोअर बर्थ होती है, अपर बर्थ होती है और मिडिल बर्थ होती है। तो उनका आइडिया क्या है कि इस एक छोटी सी जगह का ट्रिपल, मतलब ट्रिपल मुनाफा लेना। एक छोटी सी जगह में जो बॉटम का भी किराया लेंगे और मिडिल बर्थ का भी किराया लेते हैं, अपर बर्थ का, तो वो जो हो गया Poly Culture हो गया। और अगर आप देखते होंगे कि किसी एक तरफ सिर्फ एक ही सीट अगर लगी हो, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो है लोअर बर्थ ही हो, तो आप जो है उसका मतलब समझ लीजिए कि वो mono culture हो गया। और एक ही बारे एक ही लेवल में तीन सीटें लगी हों, मतलब उतने ही जगह का वो ट्रिपल पैसे कमा रहे हैं, तो ये जो हो गया Poly Culture हो गया। तो दोस्तों Poly Culture और Mono culture को जानना आपको बेहद ज़रूरी है। और Poly Culture Mono culture में बेसिक difference क्या होता है? Poly Culture में दोस्तों आपके तालाब जो होता है उसका सारा लेवल यूटिलाइज हो जाता है, टॉप लेवल यूटिलाइज हो जाएगा, सरफेस लेवल, बॉटम लेवल, हर तरह हर लेवल यूटिलाइज हो जाता है, जिससे क्या होता है कि आपका प्रोडक्शन बहुत अच्छा होगा।
और अर्निंग आपकी ज़्यादा अच्छी होगी Poly Culture में। लेकिन दोस्तों अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपको रिकमेंड करेंगे कि आप पहले mono culture ही करिएगा, जब तक आप मछली के बारे में ना पता हो जाए, उनके बिहेवियर के बारे में आप जान न जाएं अच्छे से, तब तक आप mono culture मत करिएगा। अगर आपको नॉलेज हो जाए तभी आप Poly Culture, जैसे का कल्चर आप निकाल लिए उसके बाद आप Poly Culture कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं कि आज इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बता दूं Poly Culture और mono culture के बारे में। तो दोस्तों Poly Culture में जैसा हम बताएं कि लेयर में मछलियां होती हैं, ऐसा नहीं कि आप ढेर सारी मछलियों का पालन करेंगे अलग-अलग तरह की तो एक ही आपस में मछलियां लड़ने लगे। नहीं दोस्तों, मछलियों की एक, एक जो है विशेषता होती है कि वो अलग-अलग लेवल में रहती हैं और वैसे ही लेवल वाले मछलियों का हम पालन भी करते हैं ताकि मछलियां आपस में लड़े ना। और वो, वो क्या होता है दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि अगर आप Poly Culture करना चाहते हैं IMC में तो उसमें ढेर सारे तरह की मछलियों का अलग-अलग लेवल होता है। जैसे जो कतला होती है वो सरफेस लेवल की मछली है, रहू जो होती है वो टॉप लेवल की, और जो मृगल होती है वो सबसे बॉटम लेवल की मछली होती है। अगर आप IMC में Poly Culture करना चाहते हैं तो कतला, रहू, मृगल ये तीनों का आप जो है Poly Culture कर सकते हैं। इसका रेशियो जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि किस रेशियो में करें। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि 40% आप कतला रखिए, 30% रहू, 30% मृगल, 40 30 30 के रेशियो में आप IMC जो होती है मछलियाँ उसका जो है Poly Culture आप कर सकते हैं कतला, रहू, मृगल का। बहुत से किसान भाई एग्जीक्यूटिव कार्प का भी जो है मछली पालन करते हैं, Poly Culture करते हैं। तो एग्जीक्यूटिव कार्प में कौन सी है, जैसे सिल्वर कार्प हो गई, ये सबसे सरफेस लेवल की मछली होती है, और जो कॉमन कार्प हो गई ये टॉप लेवल की मछली होती है, और जो ग्रास कार्प होती है ये सबसे बॉटम लेवल की मछली होती है। तो दोस्तों ये आपको जानना बेहद ज़रूरी हो कि कौन सी मछली की कौन सी विशेषता है। अब जैसे आप रहू ही बहुत ज़्यादा डाल दिए तो, तो भी आपका कल्चर ख़राब हो जाएगा, क्योंकि एक लेयर में बहुत ज़्यादा मछलियाँ हो जाएंगी। ये आप यकीन नहीं मानेंगे कि बहुत से किसान भाई छः के छः मछलियों को एक साथ पालन करते हैं, लेकिन उनको परसेंटेज पता होता है, उनको इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, इसीलिए वो कर पाते हैं। दोस्तों आप भी कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ परसेंटेज पता होना चाहिए कि कितना परसेंट कौन सी मछलियों का डालें। तो अगर आप छः का छः अगर आप मछलियों का पालन एक साथ करना चाहते हैं तो आपको मैं परसेंटेज बता दूं कि कतला जो है आप 20% डालिए, रहू जो है आप 25% डालिए, और मृगल आप 15% डालिए, और जो है सिल्वर कार्प आप 15% डालिए, और जो है कॉमन कार्प आप 15% डालिए, और जो ग्रास कार्प है ये 10% डालिए। दोस्तों आप इसको नोट कर लीजिए, अगर आपको छः के छः मछलियों का एक साथ जो है Poly Culture करना हो तो इस, इस परसेंटेज में आप डाल सकते हैं, 20 25 15 15 15 10। तो आप इस परसेंटेज में आप जो है सारी मछलियों को एक साथ डाल सकते हैं। दोस्तों अगली चीज़ क्या होती है, बहुत से किसान भाई का ये भी पूछना है कि सर हम पंगेसियस जो कैटफिश होती है उसके साथ हम Poly Culture कैसे करें और कितने परसेंट में मछलियों को डालें। आपको मैं बता दूं कि अगर 95% आप प्यासी मछली कैटफिश को अगर आप डाल रहे हैं तो बस 95% कैटफिश डालिए और 5% उसमें IMC मछलियों को डाल दीजिए। मतलब 95% प्यासी मछली, उसके बाद 5% IMC मछली, ऐसे जो है आप इसके साथ भी Poly Culture कर सकते हैं। दोस्तों Poly Culture बहुत बड़ा बेनिफिशियरी भी होता है, क्योंकि Poly Culture में आपके तालाब का हर एक लेवल यूटिलाइज हो जा रहा है। जैसे मैंने एग्जांपल बताया था कि छोटी सी ही जगह का आप ट्रिपल टाइम्स, जैसे आप ट्रेन की बात करें तो ट्रिपल टाइम्स वो उतने का ही किराया ले रहे हैं, और अगर वहाँ पे सिर्फ एक ही सीट होती तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही बार का उतनी जगह का सिर्फ एक लोगों का किराया लेते हैं। तो जो है आप हर एक लेवल को आप यूटिलाइज कर पाते हैं Poly Culture में, जिससे क्या होता है कि आपका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, तो आपकी जो है प्रॉफिट बहुत ज़्यादा अच्छा होगा अगर आप Poly Culture करेंगे तो। दोस्तों अगर आपके दिमाग में कोई भी क्यूरी हो, कोई भी क्वेश्चन तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में या हमको ईमेल के थ्रू कैसे भी आप पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप नए हों तो हमारे चैनल से जुड़ना मत भूलिएगा, ताकि ऐसे ही छोटे-छोटे नॉलेज हम आप तक शेयर करने में सक्षम हों। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।